हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक और नीए वीडियो में तो दोस्तों गणेश चतुर्ती की आप सभी को एडवांस में ही बहुत सारी सुपकामना है तो चलिए वीडियो की और बढ़ते हैं आप लोग ने टाइटल तो पढ़ी लिया हुआ तो आज हम आए हैं गणेश चतुर्ती स्पेसल वीडियो लेके की गणेश जी कहा का मिल रहे हैं यानि छोटे घर से लेके पंडाल के लिए जो की दंते सोरी मंदीर एरिया में हैं तो चलिए आपको दिखाते हैं तो दोस्तों अभी तक आपने पार्ट वन नहीं देखा है जो पहली वीडियो थी उसमें हम बड़े पंडाल में जाके कवर किये हैं और इस वीडियो में हम छोटे गणेजी को दिखाएंगे जो की घर के लिए हैं कम बजट में और पुजा का सामान और सजावत का सामान कहां मिल रहे हैं वो भी बताएंगे तो वीडियो को आखरे तक देखिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जड़ी कीजिए तो चलिए कंटिन्यू करते हैं तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं आज मार्केट में बहुत ही रश है और भीड तो रहे गई तेवार का उत्सव है तो चलिए थोड़ा आगे चल के आपको और अच्छे दिखाते हैं भगवान की मूरतिया और हमें भी लेनी है तो सेलेक्ट करते हैं और पूरा और बजट भी पूछेंगे तो दोस्तों आप सामने देख रहे हैं गणेजी की छोटी छोटी प्यारी मूरतियां हमने बजट पूछा यहां पे तो बताया कि देड़ सो से लेके साड़े पान सो तक की यह मूरतियां आप सभी को पढ़ जाएंगी और हजार रुपे की मूर होती है और दो हजार की भी है तो चलिए पूरा मार्केट एक बार और देख लेते हैं दूसरे स्टॉल्स में भी जाके देखते हैं वहां पे क्या माहल है तो दोस्तों आपने देखा हम थोड़ा आ गया चुके हैं यहां भी अच्छा कासा स्टॉल्स लगा है मूर्तियों के लिए और हमने भी अपने लिए गनेज जी की मूर्ति एक सेलेक्ट कर लिए तो चलिए आपको हम थोड़ा पास में जाके अच्छे दिखाते हैं तो दोस दोस्तों ठीक आप सामने देखिए यह मूर्ति हमने सेलेक्ट की है गनेज जी की हमें 150 में पड़ी यानि कि देड़सों में तो दोस्तों आपने देखा हमने गनेज जी की मूर्ति सेलेक्ट की और आप सभी को भी दिखाया कि गनेज जी कहा कहा मिल रहे हैं तो चलिए अब गुल बजार की ओर चलते हैं जहां पे हम थोड़ा सा पूजा का सामान लेंगे और डेकोरेशन का भी सामान मिलता है तो आपको दिखा देते हैं उसके बाद वीडियो की समाप्ति करेंगे तो चलिए गुल बजार पहुंच के हम आपको तुरंच जोइन करते हैं तो दोस्तो हम गुल बजार पहुंच चुके हैं और तो चलिए आपको दिखा देते हैं फूल पान कहा मिलेगा और डेकोरेशन का सामान फिलाल तो आज काफी रश है मार्केट में तो थोड़ा आगे चल के आपको दिखाते हैं हम देखिए यहां पे चलने के लिए भी का सामान फ्रेश मिल जाएगा आप लोगों को जरूरत है चाहिए तो आप यहां से ले सकते हैं सबसे बढ़िया यहीं पे मिलता है जगदलपुर में तो बाताइए आज के लिए बस इतना ही वीडियो कैसी लगी आप सभी को कमेट्स करके तो मिलिंग एगली वीडियो में और गनेश चेतुरती की हारदिक शुब कामना है गुड़ बाई